तो आज हम बनाएँगे कुछ रिफ्रेशिंग से मिल्क शेक गर्मियों में बहुत टेस्टी लगेंगे जो। और ये देखिए, घर में सब पसंद करेंगे, खासकर बच्चों को बहुत अच्छे लगेंगे। अगर आपको मिल्क शेक्स की रेसिपी अच्छी लगे तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए चलते हैं आज की रेसिपी की तरफ़। तो सबसे पहले हम बनाते हैं अपना पहला मिल्क शेक जिसके लिए यहाँ पे एक जार में मैंने दूध डाल दिया है, एक गिलास, ठीक है? और इसके बाद इसमें मैं केले डाल रही हूँ। सबसे पहले सबसे इजी और कॉमन मिल्क शेक बना रहे हैं हम गर्मियों का banana milk shake ओके तो ये लीजिए, इसमें चीनी डाल दीजिए टेस्ट अकॉर्डिंग। कुछ नहीं होता है इसमें बनाना और चीनी डालनी है दूध के साथ, उसको मिक्स कर देना है और आपका banana milkshake बन के तैयार हो जाता है। लीजिए, कर दीजिए सर, बहुत टेस्टी लगेगा घर में सबको और सबको पसंद भी आएगा। आप दोबारा भी ज़रूर बना के इसे ट्राई करेंगे। और डेकोरेट करने के लिए क्या banana milkshake में ऊपर से बनाना डाल दीजिए और क्या कर सकते हैं इसमें डेकोरेट। और लीजिए, वो भी डूब गया मेरे तो। <laughs> कोई बात नहीं, आप धीरे धीरे डालिएगा और स्टेबल रहेंगे आपके। ठीक है? banana milkshake बन के तैयार हो चुका है। देखिए कितना यम्मी लग रहा है दिखने में। ये अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा। चलिए चलते हैं अपने सेकंड मिल्क शेक की तरफ़। तो अब यहाँ पे मैंने वही मिक्सी का जार ले लिया है। इसमें फिर से एक गिलास दूध डाल देना है। ठीक है? और इसके बाद इसमें हम सबसे पहले ऐड करेंगे यहाँ पे देखिए मैंने बिस्किट डाल दिए इसमें। किसी भी वैरायटी के बिस्किट हो सकते हैं, बस क्रीम के होने चाहिए। डालिए इसमें थोड़ी सी चॉकलेट सिरप, मैंने हर्शी की डाल दी है। और लीजिए इसको पीस लेंगे। और देखिए हम अपने कप को साइड से ऐसे चॉकलेट से डेकोरेट करेंगे, इसे बहुत अच्छा लुक आता है और पीने में भी बहुत अच्छा लगता है, मतलब दिखने में बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है दिखने में मतलब। तो अब ये देखिए इसमें अपना डाल देते हैं अपना जो हमने बिस्किट का मिल्कशेक बना के तैयार करता है। आप इसकी जगह ओरियो के बिस्किट भी ले सकते हैं, ठीक है? कोई भी बिस्किट ले लीजिएगा क्रीम वाले। तो ये लीजिए, अब इसके ऊपर वही बिस्किट डालिएगा जो आपने जिससे बनाया। चीटिंग मत करिएगा, बनाए किसी से और डाल दें ऊपर ओरियो का मिल्कशेक, सॉरी ओरियो के बिस्किट। तो हमारी बिस्किट वाला मिल्कशेक भी बन के तैयार हो चुका है, बहुत अच्छा लगता है, बच्चों को बहुत अच्छा लगेगा खासकर गर्मियों में। और दूध नहीं पीते ना तो आप ऐसे करके दे दीजिएगा, हर कोई दूध पी लेगा। तो लीजिए सेकंड मिल्कशेक भी बन के तैयार हो चुका है, यम्मी सा, टेस्टी सा, आसान सा। चलिए चलते हैं अपनी थर्ड वाले की तरफ। तो ये लीजिए, सबसे पहले अब मैंने धो लिया मिक्सी का जार, इसमें अब डाल देना एक गिलास दूध, ठीक है। इसके बाद इसमें मैंने यहाँ पर डाल दिया है थोड़ा सा, आप आप कोकोआ पाउडर भी डाल सकते हैं, कॉफ़ी डाल सकते हैं, इन दोनों में से कुछ भी डाल दीजिएगा, ठीक है। मैंने कोकोआ पाउडर डाल दिया, इसमें डाल देनी है फिर हर्शी चीनी, ठीक है। और चीनी मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच डाली, इसके बाद इसे ब्लेंड कर देते हैं, लीजिए। और मैंने थोड़ी सी आइसक्रीम भी डाल दी थी, उसको भी बाद में ब्लेंड कर देना है। तो यहाँ पे देखिए, तो इसको आप चाहें तो कप को अपनी ग्लास को डेकोरेट कर सकते हैं, चॉकलेट से मैंने ऐसे ही डाल दिया है, ठीक है। तो इसको हमने डाल दिए ना है, थोड़ा कम करिएगा, मैंने ज़्यादा भर दिया है। अब ना इसके ऊपर वनीला आइसक्रीम जो होती है ना वो डाल दीजिएगा, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा।
और कुछ अलग भी लगेगा इसमें और सबको पसंद आएगी ये तो। अब चाहे कोई बड़ा हो, चाहे कोई छोटा हो, सबको अच्छी लगेगी। अब डेकोरेट कर देना ऊपर से हर्षी से लीजिए, कितनी यम्मी लग रही है दिखने में। इसके लिए आपको सब्सक्राइब का बटन तो दबाई देना चाहिए, क्योंकि ये बहुत टेस्टी लगेगा, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार। कर दीजिए वीडियो को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। चलिए चलते हैं अपने फोर्थ ड्रिंक की तरफ़। सबसे पहले यहाँ पे मैंने कॉफ़ी ले ली है, ठीक है? और इस कॉफ़ी को अच्छे तरीके से हमें फेंटना पड़ेगा, ठीक है? हम बिल्कुल बाज़ार जैसी कोल्ड कॉफ़ी बनाएँगे, चीनी डाल देनी है एक चम्मच और एक बाज़ार जैसी कॉफ़ी होगी एकदम। तो इसमें हल्का दूध डाल के इसको अच्छे से फेंट लेना मेरा कांच का ग्लास था, मैंने थोड़ा सा कम करा है, आप मुझसे भी थोड़ा ज़्यादा कर दीजिएगा, ठीक है? इसको अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना है, फेंट देना है, चीनी घुल जाए जब तक। और फिर उसके बाद क्या करना है, हमें इसमें दूध ऐड कर देना है और आपकी एकदम बाज़ार जैसी कॉफ़ी बन के तैयार होगी। लीजिए, दूध डाल देते हैं, लीजिए फैल गया मुझसे तो। कोई बात नहीं, मुझसे दूध फैल गया है तो पहुँच देते हैं, इसमें थोड़ा सा और डाल देते हैं, ठीक है। और ये लीजिए, अब इसको मिक्स कर देते हैं एक बार अच्छे तरीके से और इसको डेकोरेट करना है तो आप ऊपर से कॉफ़ी डाल दीजिएगा और आप और अच्छा से फेंटोगे तो ना ऊपर बबल बबल आ जाएँगे तो उनके ऊपर कॉफ़ी रुक भी जाएगा। बहुत यम्मी लगेगा आपको चारों ड्रिंक और कोल्ड कॉफ़ी भी आपको ये बहुत अच्छी लगने वाली है। ये लीजिए, के ऊपर कोल्ड कॉफ़ी डाल देते हैं। और लीजिए, इस इस वाली ड्रिंक के लिए आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। और सारी रेसिपी बन के तैयार हो चुकी हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बहुत ही अम्मी रेसिपीज़ है, आप सबको ट्राई करिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर बताइएगा।